भारत में SteamBoiler काम कैसे करता है? सरल और समझने में आसान तरीका। How to operate a steam boiler in India. नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर, SteamBoiler काम कैसे करता है। ये वीडियो हमारे सभी इंडस्ट्रियल सहयोगियों के लिए है जो अपने उद्योग में SteamBoiler का इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए सीधे मुद्दे पर आते हैं। एक, SteamBoiler क्या होता है? सबसे पहले चलिए समझते हैं कि SteamBoiler क्या होता है। SteamBoiler एक प्रकार का उपकरण होता है जो ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए पानी का उपयोग करता है। दो, SteamBoiler कैसे काम करता है? अब हम देखेंगे कि SteamBoiler कैसे काम करता है। जब भी SteamBoiler को चलाना होता है, सबसे पहले हमें बॉयलर के सेटिंग्स को चेक करना होता है। फिर हमें पानी का लेवल देखना होता है तथा फ्यूल को तैयार करना होता है। उसके बाद बॉयलर को इग्नाइट किया जाता है और प्रेशर और टेम्परेचर को मॉनिटर किया जाता है। तीन, SteamBoiler की देखभाल। इसके अलावा SteamBoiler की रेगुलर मेंटेनेंस भी बहुत महत्वपूर्ण होती है। हमें वाटर क्वालिटी को मॉनिटर करना चाहिए और रेगुलर क्लीनिंग, लुब्रिकेशन और पार्ट्स का रिप्लेसमेंट भी करना चाहिए। चार, सुरक्षा के प्राविधान। हमेशा सुनिश्चित करें कि SteamBoiler का उपयोग सुरक्षित हो रहा है। हमें बॉयलर रूम में प्रॉपर वेंटिलेशन का ध्यान रखना चाहिए और सेफ्टी गाइडलाइंस का पालन करना चाहिए। तो दोस्तों, ये था एक छोटी सी जानकारी SteamBoiler का काम कैसे करता है। अगर आप भी अपने उद्योग में SteamBoiler का इस्तेमाल करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद उपयोगी साबित हो सकती है। धन्यवाद। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।